Welcome back my family. आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है मेरे Laxmi Reaction में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे ज़मज़म पानी के रहस्य के ऊपर। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाले हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग की मिलती रहेगी। वीडियो शुरू करते हैं।
4.5 लाख लीटर पानी रोज इस कुएं से निकलता है, फिर भी ये कभी नहीं सूखता।
4.5 लाख लीटर।
और हैरानी की बात तो ये है कि ये कुआं ऐसे रेगिस्तान में है जहां पानी की बूंद बूंद के लिए लोग तरसते हैं। दोस्तों, आमतौर पर कुएं से पानी निकालो तो उसका पानी धीरे धीरे खत्म होता है, लेकिन जब बात मक्का शहर के कुएं से निकलने वाले ज़मज़म के पानी की होती है तो ये पानी ना सिर्फ चमत्कारी है बल्कि इतना रहस्यमयी है कि इसके बारे में सुनकर आप भी परेशान हो जाएंगे, क्योंकि इस कुएं से हर रोज हजारों की संख्या में लोग पानी निकालते हैं, लेकिन इतने सालों में ना ही ये कुआं सूखा और ना ही इस कुएं का वाटर लेवल कम हुआ। और ये कोई ऐसा वैसा पानी नहीं है, इस्लाम धर्म के लोगों के लिए किसी अमृत से कम नहीं है, जिसके पीछे की कहानी सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। और अब हम आपको एक वैज्ञानिक की इस पानी के ऊपर की गई रिसर्च के बारे में बताएंगे, तब तो आपको और ज्यादा हैरानी होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इस्लाम आज दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा धर्म है और इसमें ऐसी कई कहानियां हैं जो आपने सुनी होंगी। उसी में से एक है ज़मज़म के पानी की। ऐसा कहा जाता है कि हजारों सालों पहले पैगंबर इब्राहिम अपनी पत्नी हाजरा और अपने बेटे हजरत इस्माइल को अल्लाह के दिए हुए आदेश का पालन करते हुए मक्का के रेगिस्तान में छोड़कर चले आए। बेटे इस्माइल को जब प्यास लगी तो रेगिस्तान में दूर दूर तक पानी की एक भी बूंद दिखाई नहीं दे रही थी। मासूम इस्माइल प्यास से इतना ज्यादा तड़पने लगा। तभी एक चमत्कार होता है कि रेत में से पानी निकलने लगता है और यही वो जगह है जहां पर बाद में कुएं को बना दिया गया, जिसे आज पूरी दुनिया ज़मज़म के पानी के नाम से जानती है। इसी पानी को मक्का मदीना में हज की यात्रा करने गए लोग न सिर्फ पीते हैं बल्कि सबसे पवित्र भी मानते हैं और इसे अपने घर पर भर कर लाते हैं, क्योंकि उनकी नज़रों में यह दुनिया का सबसे पवित्र पानी है जो कि सभी कष्टों को दूर कर देता है। अब आप भी सोच रहे होंगे कि आखिर रेगिस्तान के बीचों बीच ये कैसे ज़मज़म का पानी आता है। दोस्तों, इसके ऊपर कई तरह की तहकीकात की गई, फिर यह नतीजा निकाला गया कि ज़मज़म का पानी मक्का के पहाड़ों पर बनी दरारों से आता है और इस्लामिक मान्यता की माने तो पहाड़ों पर बनी ये दरारें तब बनी थी जब इस्माइल ने अपना पैर जमीन पर रगड़ा था। अब आप सोच लीजिए कि इस्माइल के पैर रगड़ने से मक्का में इस कदर महीन दरारें पड़ गईं कि आज के समय के वैज्ञानिक भी इन दरारों को देख काफी हैरान हो चुके हैं। अब यह सवाल ये है कि आखिर क्यों मुसलमान ज़मज़म के इस पानी को दुनिया का सबसे पवित्र पानी मानते हैं। इस बात की खोज करने के लिए कई सारे वैज्ञानिकों ने ज़मज़म के पानी पर अपनी रिसर्च की, लेकिन जापान के एक वैज्ञानिक मसारू एमोटो ने एक ऐसी खोज निकाली जिसने हर किसी को हैरत में डाल दिया। मसारू एमोटो एक ऐसे वैज्ञानिक हैं जो दुनिया भर में अलग अलग जगह पर पानी पर रिसर्च करते हैं।
ऐसे में ज़मज़म के पानी के ऊपर रिसर्च करने के लिए इनसे बेहतर इंसान कोई और नहीं हो सकता था। जब इन्होंने ज़मज़म के पानी को लिया तो उस पर काफ़ी लंबे समय तक अपनी स्टडी की, इन्होंने रिसर्च की और ये रिसर्च इसलिए लंबे समय तक चली क्योंकि एमोटो ये समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर ये पानी है कैसा। इस तरह का पानी उन्होंने आज से पहले कभी भी नहीं देखा था। इनका कहना है कि ज़मज़म के पानी के पार्टिकल माइक्रोस्कोप से ही नहीं देखे जा सकते। ज़मज़म के पानी इतना ज़्यादा ताकतवर है कि इसके पार्टिकल्स को देखने के लिए और उसके क्रिस्टल्स बनाने के लिए ज़मज़म पानी की एक बूंद को नॉर्मल पानी की 1000 बूंदों के साथ मिलाना होगा, तब जाकर इसके पार्टिकल्स माइक्रोस्कोप से देखे जा सकते हैं और इसके क्रिस्टल्स बनाए जा सकते हैं। मसारू एमोटो एक और हैरान कर देने वाला खुलासा करते हैं। इनका कहना है कि जब ज़मज़म के पानी की मात्र एक बूंद को नॉर्मल पानी के हजारों बूंदों से मिलाया जाता है तो उन हजारों बूंदों में वही गुण आ जाते हैं जो ज़मज़म के पानी की एक बूंद में होते हैं। अगर हम इस जापानी वैज्ञानिक की माने तो इनके हिसाब से ज़मज़म का पानी किसी चमत्कार से कम नहीं है। अब अगर हम किसी नॉर्मल पानी के क्रिस्टल बनाएं तो उसकी बनावट अलग ही होगी, लेकिन जब मसारू एमोटो ने ज़मज़म के पानी से क्रिस्टल बनाई तो वो पूरी तरह से दंग रह गए, क्योंकि इस पानी से बनने वाला हर एक क्रिस्टल एक ही तरह का था। सिर्फ इतना ही नहीं, ज़मज़म के पानी से बनने वाला क्रिस्टल नॉर्मल पानी से बनने वाले क्रिस्टल के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी बनता है। दोस्तों, ज़मज़म का पानी इस दुनिया का एकमात्र ऐसा पानी है जो भी खराब नहीं होता और ना ही इसमें किसी प्रकार के बीमार करने वाले कीड़े मकोड़े पनपते हैं। आमतौर पर दुनिया भर में जितने भी कुएं हैं उनमें काई जमने लगती है, लेकिन ज़मज़म का कुआं एकमात्र ऐसा कुआं है जिसमें आज तक कोई काई नहीं जमी है। यहाँ तक कि ऐसा भी कहा जाता है कि ज़मज़म का पानी भूखों के लिए खाना और बीमारों के लिए दवा। लेकिन दोस्तों, जहाँ एक तरफ मुस्लिम इस पानी को इतना ज़्यादा पवित्र मानते हैं, पर कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस पानी को पीने लायक भी नहीं मानते। 1971 में मिस्र के एक डॉक्टर ने यूरोपियन प्रेस को लिखा कि मक्का का ज़मज़म का पानी लोगों के पीने के काबिल नहीं है। दरअसल इसके इस बयान की बुनियाद थी कि काबा सी लेवल से नीचे है और मक्का शहरों के बीचों बीच है। इस वजह से मक्का शहर का गंदा पानी नालों से इस कुएं में आकर जमा होता रहता है। ये खबर सऊदी अरब के किंग फैजल तक पहुंची और उन्होंने मिस्र के इस डॉक्टर के इस बयान को गलत साबित करने का फैसला किया। उन्होंने फौरन सऊदी के कृषि और पानी वसाइल वुज़रा को इस मामले में जांच करने और ज़मज़म पानी का एक सैंपल चेक करने के लिए यूरोपियन लेबोरेटरी में भेजे जाने का हुक्म दिया। जब वो वहां पहुंचे तो उन्होंने देखा कि ये पानी का एक छोटा सा कुंड था, छोटे पोखर के समान। 18 बाई 14 का यह कुआं हर साल लाखों गैलन पानी हाजियों को देता है और ये सिलसिला तब से चालू है जब से वजूद में आया है, यानी कई शताब्दियों पहले हजरत इब्राहिम के वक्त से। उन्होंने अपनी खोजबीन शुरू की और कुएं को अच्छे से समझने की कोशिश की। उन्होंने कुएं की गहराई मापने के लिए एक शख्स को पानी में उतार कर भी देखा। उन्होंने देखा कि पानी की सतह उसके कंधों से थोड़ा ऊपर ही थी।
उस शख्स की ऊंचाई तकरीबन 5 फीट 8 इंच थी। उस शख्स ने सीधा खड़े रहते हुए उस कुएं में एक कोने से दूसरे कोने की तरफ खोजबीन की कि पानी आखिर किस तरफ से आ रहा है, पानी की धारा कहाँ है जहां से पानी निकल रहा है। उसे पानी में डुबकी लगाने की इजाजत नहीं थी, इसलिए उसने बताया कि पानी किस जगह से निकलता है। उसे अभी समझ में नहीं आया, इसलिए उन्होंने दूसरा आइडिया सोचा। उन्होंने इस कुएं में पानी निकालने के लिए बड़े बड़े पंप लगा लिए ताकि वहां से तेजी से पानी निकल सके और पानी के स्रोत का पता लग सके। उन्हें हैरत हुई कि ऐसा करने पर भी कुएं के पानी आने की जगह का पता नहीं चल पाया, लेकिन उनके पास सिर्फ एकमात्र यही तरीका था जिससे जाना जा सकता था। इसलिए उन्होंने पंप से पानी निकालने के तरीके को फिर से दोहराया और पानी में खड़े होकर गौर से उस जगह को पहचानने की कोशिश करने लगा। इस बार कुछ वक्त बाद ही उसने हाथ उठाया और खुशी से झूम उठा और बोल पड़ा, मुझे कुएं में पानी आने की जगह का पता चल गया। उनके पैरों के नीचे की ये जगह है जहां से पानी आ रहा है। पंप से पानी निकलने के दौरान ही उसने कुएं के चारों तरफ चक्कर लगाए और उसने देखा कि ऐसा ही कुएं में दूसरी जगह भी हो रहा है, यानी कुएं के हर हिस्से से पानी आ रहा है और इसी वजह से ज़मज़म के कुएं के पानी की सतह लगातार एक सी रहती है। इस तरह उसने अपना काम पूरा किया और यूरोपियन लेबोरेटरी में जांच के लिए भेजने के लिए पानी का सैंपल ले आया। अब इसका रिजल्ट भी देख लीजिए। ज़मज़म के पानी और मक्का शहर के सारे पानी में कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स की मात्रा का फर्क था। ज़मज़म में दोनों तत्व ज्यादा थे। शायद यही वजह थी कि ज़मज़म का पानी यहाँ आने वाले कमजोर हाजी को भी ताकतवर और तरोताजा बनाए रखता है। अहम बात यह थी कि ज़मज़म के पानी में पाया जाने वाला फ्लोराइड अपना अहम असर रखता है। ये फ्लोराइड कीटाणुनाशक होता है। ये तक कि यूरोपियन लेबोरेटरी ने अपनी जांच में बाद में बताया कि ये पानी पीने के लिए अच्छा है और इस तरह मिस्र के डॉक्टर का ज़मज़म के बारे में फैलाया गया प्रोपेगेंडा गलत साबित हुआ। इस रिपोर्ट की जानकारी जब शाह फैसल को दी गई तो वे बेहद खुश हुए और उन्होंने यूरोपियन प्रेस की जांच रिपोर्ट भिजवाने के हुक्म दिए। इससे जुड़ी एक और हैरत कर देने वाली बात आपको बता दें कि ज़मज़म का ये कुआं कभी भी नहीं सूखा। यही नहीं, इस कुएं ने ज़रूरत के मुताबिक पानी की सप्लाई की है। जब जब जितने पानी की ज़रूरत हुई है यहाँ पानी रहता है। एक सी सॉल्ट संरचना, इस पानी के सॉल्ट की बनावट हमेशा एक जैसी रहती है। इसका स्वाद भी जब से वजूद में आया तब से ऐसा ही है। यूनिवर्सल टेस्ट, अलग अलग जगह के पानी का स्वाद अलग अलग होता है, लेकिन ज़मज़म पानी का स्वाद यूनिवर्सल है। हर पीने वाले को इस पानी का स्वाद अलग सा महसूस नहीं होता है। कोई जैविक विकास नहीं। इस पानी को कभी रसायन डालकर साफ करने की भी जरूरत नहीं होती, जैसा कि पीने के पानी के मामले में यह तरीका अपनाया जाता है। ये भी देखा गया है कि आमतौर पर कुओं में कई जीव या वनस्पति पनप जाते हैं, कुओं में शैवाल हो जाते हैं, जिससे कुएं के पानी में स्वाद और गंध का मसला पैदा हो जाता है। लेकिन ज़मज़म के कुएं में किसी तरह का जैविक विकास का कोई निशान भी नहीं मिला है। आपको इसके बारे में क्या लगता है हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।
वीडियो ख़त्म। तो फ्रेंड्स ज़मज़म पानी के कहानी है इसमें, मतलब ये बहुत अच्छा लगा कि मतलब ये ज़मज़म पानी कहाँ से आता है कहाँ से नहीं, तो कैसे मतलब वहाँ पे प्रकट हुआ ज़मज़म पानी। तो इसमें जो इब्राहिम थे, इब्राहिम अपने बेगम को और इस्माइल बेटा जो थे उनके, उनको साथ मतलब आए थे, जो छोड़ के गए थे वहाँ पे जहाँ पे मतलब ये वीराना जगह था। तो वैसे बच्चा मतलब प्यास लगा था, रो रहा था पानी के लिए, मतलब रो रहे थे पानी के लिए, तो अपना पैर घिसे, ऐसे पैर घिसे मतलब रो रहे थे, पैर घिस घिस के जितने पहाड़ थे उसमें दरार आ गए, ऐसे दरार आ गए कि वहाँ से मतलब पानी प्रकट हो गया। पानी प्रकट हो गया तो पानी इस्माइल पिए, मतलब उनका प्यास बुझा। इसमें ये दिखा रहा है तो पानी इतना पवित्र है, इतना सच्चा है, इतना मतलब मीठा, इतना अच्छा, मतलब पूरे देश दुनिया में फैल गया। तो जो जाते हैं वहाँ पे <clears throat> मक्का मदीना में हज करने, जो बोलूँगी थोड़ा मुश्किल हो जाएगा तो सॉरी आप लोग के। तो वहाँ पे जो जाते हैं मतलब मक्का मदीना में, तो वहाँ से ज़मज़म के पानी लाते हैं, तो अपने घर में मतलब इस्तेमाल करते हैं, मतलब जैसे पूजा पाठ होती है उसमें लगाते हैं करते हैं। तो हर कोई ले जाता है, तो कभी पानी कम नहीं होती है, हमेशा पानी इतना लोग मतलब है उसको विज्ञानी मतलब इतना जांच करे, कोई जापान के विज्ञानी था वो जांच किया, कह रहा बहुत अच्छा पानी है, ऐसा पानी दुनिया में कहीं नहीं पाया जाता है। उससे पिस्टल बनाया, पिस्टल भी मतलब उस पानी से जो ज़मज़म के पानी था तो हैरान हो गया कि उससे मने एक जैसे आ रहा, कितना बढ़िया है, मतलब बहुत नाम किया, बहुत तारीफ। तो ज़मज़म पानी के मतलब कहानी है। तो फ्रेंड्स कोई मिस्टेक हुई हुई तो क्षमा मांगती हूँ आप लोगों से। तो प्लीज़ मेरी वीडियो देखिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.